हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इंजीनियर निखिल नागपुरे और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज चलो घर बनाएँ। आज के सीरीज में, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि आपको अगर आपके रेसिडेंशियल या कमर्शियल project के लिए इंजीनियर हायर करना है तो वो आप किस तरह से हायर करेंगे, यानी कि क्या-क्या क्वालिटीज़ आपको आपके इंजीनियर में या architect में देखनी चाहिए, चेक करनी चाहिए, उसको आज हम लिस्ट आउट करेंगे। सबसे पहले आपको देखना है एक्सपीरियंस। अब एक्सपीरियंस आपको बाय प्रोजेक्ट्स देखना है। बाय प्रोजेक्ट्स क्यों देखना है? क्योंकि मान लीजिए कोई इंजीनियर है जो बहुत सालों से काम कर रहे हैं, यानी कि ओल्ड एज इंजीनियर है, और कोई इंजीनियर है दूसरा जो अभी फ्रेश इंजीनियर है, यानी कि फ्रेश इन द सेंस उसको ज़्यादा साल नहीं हुए, कुछ एक पाँच छः साल का एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि जिनको तीस साल का एक्सपीरियंस है वो आपका अच्छा से घर बनाएंगे और जिनको पाँच छः साल का एक्सपीरियंस है वो उतना खास नहीं बनाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं होता है। किसने कितने प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूट किए हैं ये ज़्यादा डिपेंड मतलब मैटर करता है, और किसने कितने हार्ड project एग्जीक्यूट किए हैं ये भी मैटर करता है। ऑब्वियस सी बात है, जो नई नई टेक्नोलॉजीज है, नए नए सॉफ्टवेयर्स है, वो ओल्ड एज इंजीनियर उतने यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि उनको वो सिलेबस में नहीं थे और वो खुद को अभी बहुत कम इंजीनियर है जो अपडेट कर पाते हैं। लेकिन जो नए इंजीनियर्स है, जो नया जनरेशन है, वो नए जनरेशन को सारे सॉफ्टवेयर्स आते हैं, इसलिए वो ज़्यादा अच्छे से आपका घर बना पाएंगे। तो हमारा दूसरा पॉइंट कुछ इसी से रिलेटेड है कि टेक्नोलॉजी, कौन सा इंजीनियर क्या टेक्नोलॉजी यूज़ करता है इसके ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। जैसे देखिए, अभी नए नए सॉफ्टवेयर्स आए हैं मार्केट में बहुत सारे, जो पूरा का पूरा आपका घर बना के दिखाते हैं, यानी कि आपने साइट पे अब तक लेआउट भी नहीं किया है, प्लॉट क्लीनिंग भी नहीं किया है, लेकिन आपका घर बन के रेडी है कंप्यूटर में, राइट। कंप्यूटर में सारी चीज़ें बन गई, आपका प्लान कैसे रहेगा, फर्नीचर कैसे रहेगा, एक्सटीरियर कैसे रहेगा, आपका स्ट्रक्चरल डिज़ाइन ड्राइंग कैसे रहेगा, कॉलम बीम साइजेस क्या रहेंगे, ये सारी चीज़ें कंप्लीट जो सेट है आपके ड्राइंग्स का, वो कंप्लीट सेट्स पहले ही कंप्यूटर में बन के रेडी हो सकता है। और ये सारा रेडी होने के बाद, सब कुछ चेक करने के बाद और उसको अप्रूव करने के बाद फिर आप कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हो। तो इससे क्या होगा, आपके घर में तोड़फोड़ होने की, गलतियां होने के चांसेस ये जो है वो ऑलमोस्ट मतलब नील हो जाएंगी, ठीक है। इसलिए टेक्नोलॉजी बहुत मैटर करता है। साथ ही साथ आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करके अच्छा घर बना सकते हैं। You know, पहले जैसे घर बनते थे उनसे ज़्यादा डेकोरेटिव, ज़्यादा अच्छी डिज़ाइन वाले घर, ज़्यादा अच्छा इंटीरियर वाले घर आप बना सकते हो। इसलिए टेक्नोलॉजी का होना आपके इंजीनियर के पास बहुत इंपॉर्टेंट है। देन गाइस टीम, आप जिस भी कंसल्टेंट मतलब इंजीनियर के पास कंसल्टेशन के लिए जा रहे हो, उनके पास कितनी टीम अवेलेबल है, क्या वो सोलो काम करते हैं या फिर वो उनके अंडर भी कुछ और उनकी टीम है जो मिलके काम करते हैं। ये इसलिए मैटर करता है क्योंकि अगर वो ज़्यादा एडवांस काम करते हैं तो उनके साथ टीम होना ज़रूरी है, एक ही बंदा सारे काम नहीं कर पाएगा, राइट। और अगर एक ही बंदा सारे काम, काम कर रहा है तो फिर उसको project डिलीवर करने में टाइम भी उतना लगेगा। तो इसीलिए टीम उनके पास है या नहीं है, ये देखना ज़रूरी है। और साथ ही साथ अगर टीम है तो कितनी स्किल्ड टीम है ये भी चेक करना ज़रूरी है। अब ये आप डायरेक्टली तो चेक नहीं कर सकते ऑब्वियसली, लेकिन उन्होंने जो प्रोजेक्ट्स एग्जीक्यूट किए हैं वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। यानी कि पास्ट प्रोजेक्ट्स, पास्ट प्रोजेक्ट्स है क्या, जो इंजीनियर के पास या जिस भी फर्म के पास आप जा रहे हैं उन्होंने पहले कौन से घर बनाए हैं आपके एरिया में या आजू बाजू के एरिया में। अगर ऑनलाइन का काम करते हैं तो कुछ आप उनको सैम्पल्स मंगवा सकते हो, है ना। तो उन्होंने कौन से कौन से टाइप्स के काम किए हैं ये देखना आपको ज़रूरी है, ये आप ज़रूर चेक कीजिए। पास्ट प्रोजेक्ट से आपको पता चलता है कि उनकी जो सोच है वो जिस तरह के घर बनाते हैं, जिस तरह की ड्राइंग्स बनाते हैं, वो ड्राइंग्स आपको पसंद आती है या नहीं आती है। अगर आपको पसंद आती है तो ही आप उनके पास जाइए, अगर नहीं आती है तो आप कोई और ऑप्शन चूज कर सकते हैं। देन गाइस प्राइसिंग, ऑब्वियसली अब आप तो ये नहीं चाहेंगे कि भाई जितना चाहे उतना पैसा ले ले लेकिन मेरा घर बढ़िया बनाए। घर तो अच्छा बनना ही चाहिए, साथ ही साथ आपको उसमें जितना कम कंसल्टेशन चार्जेस लगे उतना आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। इसलिए आपको थोड़ा मार्केट कंपैरिजन करना है कि भाई कौन से इंजीनियर का कितना चार्ज है। लेकिन प्राइसिंग को फर्स्ट प्रेफरेंस कभी नहीं देना है आपको। प्राइसिंग से ज़्यादा प्रेफरेंस किसको देना है? उनकी स्किल्स को, उनके जो पास्ट प्रोजेक्ट्स है उनको, उनकी टेक्नोलॉजी को, ठीक है। बहुत से लोग सबसे पहले प्राइसिंग को रख देते हैं, तो ऐसा नहीं होता है। ऑब्वियस सी बात है, जो बंदा अच्छा काम करता है, जिसका लेवल है हाई है, जिसका स्टैंडर्ड हाई है, वो पैसे भी थोड़े ज़्यादा लेगा, लेकिन पैसे ज़्यादा लेने के साथ साथ वो आपको उतना वैल्यू भी डिलीवर कर सकता है। तो इसलिए प्राइसिंग को आपको चेक करना है, लेकिन उसको प्राइम ये नहीं देना है, मतलब फर्स्ट प्रेफरेंस नहीं देना है। सपोर्ट, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर इसलिए क्योंकि आपका घर बनने तक हो सकता है आपको अलग-अलग टाइप के डाउट्स या डिफिकल्टीज आ सकती है। तो इस वक्त ये ज़रूरी है कि आपका इंजीनियर या आपका architect आपको कितना सपोर्ट करता है। अगर आपको कोई डाउट्स है तो आप उनको साइट पे बुला सकते हो या नहीं बुला सकते। अगर बुलाते हो तो वो कितना मतलब उसके लिए चार्ज करते हैं, या फिर आप ऑन कॉल उनको कुछ डाउट्स पूछ सकते हो क्या, या उनकी टीम के साथ बात कर सकते हो क्या, ये सारी चीज़ें ज़रूरी होती है। अगर ये सपोर्ट आपको जितना अच्छा मिलेगा उतना ही ज़्यादा आपका घर अच्छा बनते जाएगा, ठीक है। तो सपोर्ट आपको एक बार चेक करना है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट गाइज रिव्यूज़। देखिए रिव्यूज से आपको बहुत कुछ पता चलता है। जैसे मान लीजिए कि जिन्होंने ऑलरेडी आपके इंजीनियर या architect की तरफ से घर बनाए हैं तो उनके रिव्यूज़ क्या है, वो क्या कहते हैं उनके बारे में, भाई उनका काम अच्छा है या नहीं है, सपोर्ट अच्छा है कि नहीं है, उनके व्यवहार अच्छे है कि नहीं है, कि पैसे लेने के बाद वो बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हैं कि काम नहीं करते, ऐसा कुछ बैड रिव्यूज़ तो नहीं है, आपका जो project है, जो डॉक्यूमेंट्स है वो कितने दिन में वो डिलीवर करते हैं, उसमें कुछ वो डिले तो नहीं करते हैं बार बार, कुछ गलतियाँ तो बार बार नहीं होती है जिनको बार बार आपको चेंज करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें, अगर आपको कुछ आपके project में चेंजेस करने हैं, जैसे मान लीजिए कि उन्होंने कोई प्लान बनाया और आपको नहीं पसंद आया, तो वो उसमें चेंजेस करके देते हैं कि नहीं है, ये टाइप सारी टाइप्स की रिव्यूज़ आपको देखने हैं। अगर ये आपके आजू बाजू का इंजीनियर है तो आप आपके जो आजू बाजू घर बने हैं जिन्होंने उनसे काम करवाया वहाँ से रिव्यूज़ निकाल सकते हैं। अगर आप किसी ऐसे इंजीनियर को चुन रहे हैं जो कि ऑनलाइन काम करते हैं, जैसे कि हम करते हैं, हम ऑल ओवर इंडिया ऑनलाइन ही काम करते हैं, तो आप हमारे रिव्यूज़ चेक करने के लिए आप हमारे प्रोजेक्ट्स देख सकते हैं। या फिर अगर किसी कोई भी इंजीनियर जो ऑनलाइन काम करते हैं, अगर उनकी वेबसाइट है तो आप वेबसाइट पे चेक करते हैं, चेक कर सकते हैं। या फिर आप ये देख सकते हैं कि आप जिनकी तरफ से काम करवा रहे हो वो आपको क्या वैल्यू प्रोवाइड करते हैं। वैल्यू इन द सेंस आप कैसे चेक करोगे, जैसे अभी हमारा एग्जाम्पल ले लीजिए, हम जनता अभियंता योजना के through all over India most affordable pricing में सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करते हैं। लेकिन हम यहाँ पे वैल्यू जनरेट क्या करते हैं, जैसे अभी हमारा ये यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब चैनल में हम आपको घर बनाने से रिलेटेड अलग-अलग जो मतलब जितनी भी इंफॉर्मेशन हम दे सकते हैं वो सारी इंफॉर्मेशन हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारा एक्चुअली हम क्या कर रहे हैं, ये हम वैल्यू जनरेशन कर रहे हैं ताकि हमारे जितने भी क्लाइंट्स हैं और जो हमारे क्लाइंट्स नहीं है लेकिन व्यूअर्स हैं उनको अच्छा इन्फॉर्मेशन मिले, उनको ये पता चले कि उनका घर किस तरह से उनको बनाना चाहिए। तो ये वैल्यू जनरेशन शो करता है कि आपके इंजीनियर का जो भी सोचने का तरीका है वो किस तरह से काम करता है। Okay guys, so I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और आपको मैं आपको यहाँ पे फिर से एक बार बता दूं कि हमारी जो स्कीम है जनता अभियंता योजना, जो कि इंडिया मोस्ट अफोर्डेबल स्कीम है, आप इसका भी लाभ ले सकते हैं अगर आप कोई भी रेसिडेंशियल या कमर्शियल project बना रहे हैं तो उसके लिए। इस स्कीम के अंतर्गत हम, हम जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी ड्राइंग्स लगती है एक घर बनाने के लिए, वो सारी ड्राइंग्स हम पूरे मार्केट में, पूरे मार्केट से कंपैरेटिवली बहुत ही कम प्राइसिंग में अवेलेबल करके देते हैं। ये स्कीम जो है हमने ये खास रेसिडेंशियल एंड कमर्शियल प्रोजेक्ट्स के लिए बनाए हैं जिनके जो बजट है वो मिड बजट रेंज है, यानी कि मान लीजिए पंद्रह लाख से लेकर साठ लाख की रेंज में जिनके घर बनते हैं उनके लिए खास करके हमने ये स्कीम बनाई है। जल्दी हमारे ऑल ओवर इंडिया अलग-अलग आउटलेट्स ओपन होने वाले हैं, तो अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर कॉल भी कर सकते हैं। ओके गाइस, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को जरूर दबाइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.